अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे और अपना बहुत सारा ख्याल रख रहे होंगे। व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ RICE WEEK में Lip scrub और Lip Moisturizer. ठीक है जी, तो स्टार्ट करते हैं। ये मैं एक टीस्पून लूँगी राइस का आटा, चावलों का आटा चला गया। इसमें मैं हाफ टी स्पून शुगर लूँगी और बिल्कुल थोड़ा सा लेमन का रस। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। चलो जी, ये चला गया। और इसमें जाएगा जी एक Vitamin E का कैप्सूल। ये बड़ा ज़बरदस्त स्क्रब बनेगा। ये लिप्स की जो डेड स्किन है उसके लिए बेहतरीन चीज़ है। आप ये बनाएं और इस्तेमाल करके मुझे ज़रूर कमेंट करें कि आपने यूज़ किया, आपके लिए कितना ये बेनिफिशियल रहा। और जब ये सब मिक्स हो जाए अच्छी तरह तो आपने पहले अच्छी तरह लिप्स को साफ़ कर लें, फिर आपने अपनी फिंगर्स के साथ लें और अब मैं इस तरह आपने इसको ऐसे ऐसे करके स्क्रब कर लेना है। ये बहुत आहिस्ता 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 हाथों से आपने स्क्रब कर लेना है। अच्छा, आपने इतना सॉफ्ट हाथों से करना है कि उसकी डेड स्किन निकल जाए, लेकिन आपने उसको पुश करके नहीं, ऐसे नहीं करना, बिल्कुल आहिस्ता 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 ऐसे। फिर आपने इसको ठंडे पानी से सारा साफ़ कर लेना है। उसके बाद हम बनाएंगे उसके लिए मॉइस्चराइज़र। अच्छा व्यूअर्स, ये मैंने तकरीबन दो स्पून बड़े मैंने पेट्रोलियम जेली ले लिया है। अब मैं इसको माइक्रोवेव में थोड़ा मेल्ट करूँगी। आप अगर डबल बॉयलर पे करना चाहते हैं उस पर कर लें, नहीं तो माइक्रोवेव में भी कर सकते हैं। अच्छा व्यूअर्स, ये देखें मैंने इसको मेल्ट कर लिया है पेट्रोलियम जेली को थी। अब इसमें मैं ऐड करूँगी एक टीस्पून ये गाजर का जूस है। एक गाजर ली है, उसको ग्रेट करके उसका अच्छी तरह इसको जूस निकाल के तो उसको स्ट्रेनर से निकाल लिया है। बड़ा ज़बरदस्त है ये। ये आपने बनाना है और मुझे ज़रूर बताना है। और ये तकरीबन हाफ टी स्पून के करीब हनी जाएगा।
इसको हम जल्दी जल्दी कर लेंगे मिक्स और अब हम इसको डाल डाल देंगे कंटेनर में। आपने स्क्रब यूज़ करने के बाद इसको अच्छी तरह अपनी लिप्स पे अप्लाई करना है और आहिस्ता आहिस्ता हाथों से इसको मालिश के करनी है ताकि वो सारा लिप्स जो है ना स्क्रब करने के बाद जो थोड़ा सा रेडनेस आई होती है, डेड स्किन निकली होती है, उसको ये बहुत ज़्यादा सॉफ्ट कर देगा। ये देखिए जी, ये हमारा मॉइस्चराइज़र भी तैयार हो गया। हाँ जी वीवर्स, ये देखिए जी हमारा हो गया जी रेडी स्क्रब भी और मॉइस्चराइज़र भी। ये आपने वीक में तीन दफ़ा यूज़ करना है और मॉइस्चराइज़र ये जो है ये बिल्कुल कोरियन टिंट जैसे होता है, वही शेड आया है और वही लुक देता है। ठीक है, ये आप जब दिल करे इस्तेमाल करें, इसका कोई नहीं है। लेकिन स्क्रब जो है ना आपने वीक में दो से तीन दफ़ा करना है बस, डेली नहीं करना। ठीक है जी, आप देखें इसका रिज़ल्ट ज़बरदस्त आता है, बहुत ज़बरदस्त कि मैं मतलब आपको यकीन नहीं दिला सकती। अमेजिंग, ज़बरदस्त। आपने मुझे बना के कमेंट्स ज़रूर करने हैं, ठीक है जी, और मुझे दुआओं में याद रखना है। अल्लाह हाफिज़।